हाई यॉल अगर आप डर्म को कोजीक ऐसे सीरम लेने की सोच रहे हैं तो मैं बोलूँगी कि यह अच्छा है मगर इसकी रिजल्ट काफी स्लो है यह मेरी थर्ड बॉटल है अभी तक लेकिन मुझे उतना रिजल्ट नहीं मिला जितना मिलना चाहिए था मगर मैं आपको कोजीक ऐसे से ज़्यादा अल्फा अर्बूटन प्रिफर ज़्यादा करूंगी क्योंकि वैसे तो आपने सुना होगा कि कोजीक ऐसे ज़्यादा अफेक्टिव होता है as compared to alpha अर्बूटन मगर जो ये kojic acid होती है उसकी जो effect होती है वो जल्दी खतम हो जाती है कुछ दिनों में उसकी effective जो होती है उसकी जो effectiveness होती है वो खतम नहीं हो जाती है मगर alpha arbutin के साथ ऐसा नहीं होता हम जो bottle में serum रखते है जो अगर kojic acid वाला लाएंगे तो उसका जो effect जो होता है वो खतम हो जाएगा मगर जो alpha arbutin का है वो वैसा नहीं होगा वो वैसा ही रहेगा तो it's better to use alpha arbutin than to use kojic acid